जय हिंद साथियों, welcome to crazy GK trick. मैं हूं राजा गुप्ता और मैं आपको पढ़ाने वाला हूं 31 अक्टूबर से लेके 5 नवंबर के महत्वपूर्ण Weekly Current Affairs. इस सेशन का दो ऑब्जेक्टिव है। पहला ऑब्जेक्टिव है आपका टेस्ट लेना। आपने डेली Current Affairs अच्छे से पढ़ा है, अब जरूरत है कि संडे को आपका टेस्ट लिया जाए। दूसरा, आपका रिवीजन कराना। तो पूरे प्रश्न को ध्यान से सुनिएगा। आज मैंने Weekly Current Affairs में 60 क्वेश्चन लिए हैं। गोलियों की तरह प्रश्न आएंगे, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए। हर एक प्रश्न को ध्यान से सुनिए और आप अपना आंसर कॉपी पे लिखिए। टोटल बताइए कि आपने कितनी अच्छी मेहनत की इस हफ्ते, और हमेशा इंप्रूव करने के लिए सोचते रहिए। साथियों, खुद को इतना कमजोर मत होने दो कि तुम्हें किसी के एहसान की जरूरत हो। तुम खुद इतने काबिल हो, तुम खुद इतने मेहनती हो, बस विश्वास करो और आगे बढ़ो। आज का सबसे पहला क्वेश्चन, स्टैचू ऑफ बिलीफ का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो स्टैचू ऑफ बिलीफ का उद्घाटन कहां पर किया गया है? राजस्थान में किया गया है। तो इसका सही उत्तर है राजस्थान। ये स्टैचू ऑफ बिलीफ जो है भगवान शिव जी को समर्पित है और ये भगवान शिव की विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है, मूर्ति है। साथियों, किस जिले में है? राजसमंद जिले में है, नाथद्वारा में है, राजस्थान में। Question number 2, Lula da Silva किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो लूला डा सिल्वा ब्राजील के राष्ट्रपति बने हैं। तीसरी बार लूला डा सिल्वा ब्राजील के राष्ट्रपति बने हैं। साथियों, किनके स्थान पर बने हैं? जार बोलसोनारो की जगह पर लूला डा सिल्वा राष्ट्रपति बने हैं। समझ गए आप? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, जिसे हम सीबीडीसी बोलते हैं, इसको किसने लॉन्च किया है? तो सीबीडीसी को हाल ही में आरबीआई ने लॉन्च किया है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रेजेंट में अगर आपसे पूछा जाए कि प्रेसिडेंट कौन है, चेयरमैन कौन है, डायरेक्टर कौन है, तो इनका नाम है शक्तिकांत दास। 25 नंबर के क्या है? गवर्नर है। अगर आपसे पूछा जाए तो 25वें गवर्नर है। डिजिटल करेंसी दो तरह की होगी, एक सीबीडीसी होलसेल होगी, एक सीबीडीसी रिटेल होगी। क्वेश्चन नंबर 4, यूएनएससी का अध्यक्ष कौन सा देश बना है? तो हाल ही में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का अध्यक्ष घाना बना है। कौन सा बना है? घाना देश बना है। यूएनएससी में टोटल 15 मेंबर होते हैं, 15 सदस्य होते हैं, 5 परमानेंट मेंबर होते हैं और 10 अस्थायी सदस्य होते हैं। चलिए, सीआरपीएफ के द्वारा पहली बार कितनी महिला अधिकारियों को महानिरीक्षक पद पर नियुक्त किया गया है? तो देखिए, रैपिड फायर है, ज्यादा डिस्क्राइब नहीं करूंगा क्योंकि 60 क्वेश्चन कराने हैं। तो सीआरपीएफ के द्वारा पहली बार दो महिला अधिकारियों को महानिरीक्षक पद पर नियुक्त किया गया है। देखिए, पहला नाम है एनी अब्राहम का और दूसरा नाम है सीमा धुंडिया का। सीआरपीएफ के हाल ही में महानिदेशक बनाए गए हैं सुजाय लाल थाउसेन। हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के प्रधानमंत्री बने? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के वापस से प्रधानमंत्री बने हैं। ये यायर लैपिड की जगह लेंगे बेंजामिन नेतन्याहू। इनकी पार्टी का नाम है लिक्विड पार्टी। किस देश में हेलोविन पार्टी के दौरान मची भगदड़ में एक सौ इक्यावन लोगों की मौत हो गई? तो साथियों, ये भगदड़ कहां पर मची थी? साउथ कोरिया, दक्षिण कोरिया में ये भगदड़ मची थी। हेलोविन पार्टी बनाई जा रही थी, उसमें बहुत सारे लोगों को हार्ट अटैक आ गया। ये हेलोविन त्योहार जो होता है पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए मनाया जाता है। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का खिताब किसने जीता है? स्पेन ने जीता है। ये फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 कहां पर हुआ? तो इसका आयोजन भारत में हुआ है। स्पेन ने किसको हराया है? तो आप याद रखिएगा, स्पेन ने फाइनल में कोलंबिया टीम को हराया है और स्पेन ने दूसरी बार यह खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन है, सात्विक साई राज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने <clears throat> किस टूर्नामेंट का पुरुष युगल का खिताब जीता है? तो सात्विक साई राज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने हाल ही में फ्रेंच ओपन को अपने नाम किया है। और देखिए, ये जो था बैडमिंटन चैंपियनशिप था, ये दोनों बैडमिंटन प्लेयर हैं। इन्होंने फ्रेंच ओपन सुपर 750 का खिताब अभी हाल ही में अपना नाम कर लिया है और भारत की पहली पुरुष युगल जोड़ी बनकर के इतिहास रच दिया है। अगला प्रश्न है, जी सेवन देशों ने किस देश से जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप में शामिल होने के लिए कहा है? तो जी सेवन देशों ने जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप में जेईटीपी में भारत को शामिल होने के लिए कहा है। किसको शामिल होने के लिए कहा है? भारत को शामिल होने के लिए कहा है। देखिए, जेईटीपी की जो अवधारणा है ये कॉप 26 में रखी गई थी। कॉप 26 स्कॉटलैंड ग्लासगो में हुआ था, कॉप 27 इजिप्ट मिस्र में हुआ है। इसका उद्देश्य क्या है कि अर्थव्यवस्था को डीकार्बनाइज करना, यानी कोयले से दूर जाना, कोयले के उत्सर्जन को कम करना। क्वेश्चन नंबर 11, जल संसाधन विकास और प्रबंधन पर भारत और किस देश के बीच में समझौते को मंजूरी दी गई? तो जल संसाधन और प्रबंधन पर भारत और डेनमार्क देश ने हाल ही में समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। साथियों, डेनमार्क के प्रेजेंट में प्रधानमंत्री कौन है? मेटे फ्रेडरिक्सन। क्या नाम है? मेटे फ्रेडरिक्सन। दोनों देश मिलकर के डेवलपमेंट, जल संसाधन के डेवलपमेंट और मैनेजमेंट पर कार्य करेंगे। बायजूस के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में कौन बने हैं? तो बायजूस के हाल ही में ग्लोबल एम्बेसडर बने हैं लियोनल मेसी। देखिए, लियोनल मेसी किस देश के खिलाड़ी हैं? ये अर्जेंटीना के प्लेयर हैं, ठीक है। राफेल नडाल टेनिस खिलाड़ी हैं, स्पेन के प्लेयर हैं। रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के प्लेयर हैं, ये टेनिस के खिलाड़ी हैं, ठीक है। हाल ही में रोजर फेडरर, ठीक है, रोजर फेडरर ने हाल ही में क्या किया है? संन्यास लिया है अंतर्राष्ट्रीय खेलों से। गुजरात के किस स्थान में C two ninety five M V विमान निर्माण परियोजना का शुभारंभ किया गया? तो गुजरात के कहां पर किया गया है? वडोदरा में। कहां पर किया गया? वडोदरा में इसका शुभारंभ किया गया है। इसे टाटा समूह और एयरबस के नेतृत्व में क्या किया जा रहा है? निर्माण किया जा रहा है। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? अच्छा क्वेश्चन है। तो नेशनल यूनिटी डे 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। किसकी याद पर मनाया जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की याद पर मनाया जाता है। इनका जन्म 31 अक्टूबर 1875 को हुआ था। ये भारत के सबसे पहले होम मिनिस्टर थे और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे। इन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, इन्हें लौह पुरुष कहा जाता है, आयरन मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। मानगढ़ धाम किस राज्य में है जिसे राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया? तो मानगढ़ धाम कहां पर है? राजस्थान राज्य में है, जिसे हाल ही में राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया। पीएम मोदी जी ने 1 नवंबर 2022 को इसे घोषित किया है। 1500 आदिवासियों का नरसंहार हुआ था, उनकी याद में मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया गया। देखिए, ये है मानगढ़ धाम। राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? तो राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव छत्तीसगढ़ राज्य में आयोजित किया जा रहा है। ये आप देख पा रहे हैं, ये है राष्ट्रीय जनजाति नृत्य महोत्सव। बहुत सारे देश इसमें शामिल हुए हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल जी। स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता श्याम सरन नेगी ने किस राज्य में अपने मताधिकार का प्रयोग किया? तो हाल ही में इन्होंने हिमाचल प्रदेश में मताधिकार का प्रयोग किया। 106 वर्ष के नागरिक थे। अभी देखिए, इनका हाल ही में निधन भी हो गया। ये कल की बात है, अभी हमारे बीच में नहीं रहे। वोट दिया इन्होंने और अगले दिन इनका निधन हो गया। ये हैं इंडिया के फर्स्ट वोटर श्याम शरण नेगी।
गंगा उत्सव 2022 का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो गंगा उत्सव 2022 का उद्घाटन न्यू दिल्ली में किया गया। भारत के केंद्रीय संस्कृति पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने इसका उद्घाटन किया। देखिए, इसका मकसद है जो हमारे भारत की नदियां हैं उसको संरक्षित करने के लिए लोगों को जागरूक करना और संरक्षण का कार्य जो चल रहा है उसके लिए एक उत्सव के रूप में से मनाया गया। सुल्तान जोहोर हॉकी कप हाल ही में किसने जीता है? तो सुल्तान जोहोर हॉकी कप को हाल ही में भारत ने जीता है। भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम ने मलेशिया में जोहोर बाहरू में क्या किया है? तमन दया हॉकी स्टेडियम में फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया टीम को हराकर तीसरी बार सुल्तान जोहोर हॉकी कप को अपने नाम कर लिया है। हाल ही में किस राज्य के मोरबी शहर में पुल गिरने से 134 से अधिक लोगों की मौत हो गई? तो बहुत बुरा हादसा था, सभी को मैं श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। देखिए, बहुत बड़ा हादसा था, ना जाने कितने लोगों की जान चली गई, ना जाने कितने फैमिली उजड़ गई। तो गुजरात में मोरबी शहर में ये पुल गिरा है, हैंगिंग पुल था और 134 से अधिक लोगों की मौत हो गई। ये पुल मच्छू नदी पर बना हुआ था। उधव उत्सव 2022 का आयोजन किस राज्य में शुरू हुआ है? तो उधव उत्सव 2022 का आयोजन मध्य प्रदेश राज्य में शुरू हुआ। देखिए, इसके कंप्लीट डिस्क्रिप्शन के लिए आपको डेली Current Affairs पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। यहां पर मैं आपका टेस्ट और रिवीजन दोनों करा रहा हूं। सबसे कम समय में 60 क्वेश्चन का टेस्ट ले रहा हूं। मध्य प्रदेश के कहां पर हुआ है उधव उत्सव? तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में यह शुरू हुआ है। इलाबेन भट्ट कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो इलाबेन भट्ट जो थी ये सामाजिक कार्यकर्ता थी, इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये है इलाबेन भट्ट। जोजिला दिवस कब मनाया गया? तो हर साल जोजिला दिवस मनाया जाता है, 1 नवंबर को मनाया गया। कब मनाया गया? 1 नवंबर को मनाया गया। ये है जोजिला, आप देख पा रहे हैं ये जोजिला है, ठीक है। ये बड़ा लाचला है जो कि हिमाचल प्रदेश में है। तो 1 नवंबर को द्रास के पास जोजिला युद्ध स्मारक में जोजिला दिवस मनाया गया। 1948 में हमारे भारतीय सैनिकों के द्वारा ऑपरेशन बाइसन चालू किया गया था, जहां पर द्रास और उसके इलाके पर हमारे सैनिकों ने कब्जा कर लिया। तो इनकी बहादुरी का सम्मान करने के लिए यह दिन मनाया जाता है। तो ये हमारे सैनिक थे, उस समय इन लोगों ने अपनी मतलब बलिदान देते हुए बहुत सारे लोगों ने अपना जो वीरता दिखाते हुए इसको अपने कब्जे में लिया था। हाल ही में इंडोनेशिया ने जी ट्वेंटी धार्मिक मंच की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो धार्मिक मंच की अध्यक्षता भारत देश को सौंपी है इंडोनेशिया ने। देखिए 2022 में इंडोनेशिया में जी ट्वेंटी का सम्मेलन हो रहा है, अगले वर्ष भारत में जी ट्वेंटी का सम्मेलन होगा। धार्मिक मंच का मतलब होता है इसमें सभी धर्म के लोग शामिल होंगे जो कि विश्व की शांति के लिए प्रयास करेंगे। ये है आर ट्वेंटी। भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया की नौसेनाओं के बीच आईएमटी ट्रायलेट किस देश में शुरू हुआ है? तो ये तंजानिया में शुरू हुआ है। तीन देशों के बीच में यह अभ्यास हो रहा है, भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया। फुटबॉल फॉर स्कूल पहल के लिए शिक्षा मंत्रालय ने A double A I double F के अलावा किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये फीफा के साथ ए डबल I F के साथ जो है फुटबॉल फॉर स्कूल पहल के लिए शिक्षा मंत्रालय ने समझौता किया है, ताकि फुटबॉल को सभी जो हमारे आदिवासी छात्र हैं, भाई हैं, उन तक पहुंचाया जाए और उनको, उनकी प्रतिभा को निखारा जाए। भारत के केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान जी। 2022 के नौसेना कमांडरों के सम्मेलन का दूसरा संस्करण कहां पर शुरू हुआ? तो ये न्यू दिल्ली में शुरू हुआ। कहां पर शुरू हुआ है? न्यू दिल्ली में शुरू हुआ है 2022 के नौसेना कमांडरों का सम्मेलन। देखिए रक्षा मंत्री ने इस सम्मेलन को संबोधित किया। ईटानगर के होलोंगी में स्थित है ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे, इसका नाम क्या रखा गया है? तो होलोंगी जो ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा है इसका नाम डोनी पोलो हवाई अड्डा कर दिया गया है। देखिए डोनी का मतलब होता है सूर्य और पोलो का मतलब होता है चंद्रमा, ठीक है। ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा वो जगह होती है, उसे हम बोलते हैं, ऐसे एयरपोर्ट को बोलते हैं जहां की भूमि कभी इस्तेमाल नहीं की गई, जो अविकसित भूमि है और जो आने वाले समय में किसी और कार्य के लिए कृषि योग्य नहीं है या फिर रिहायशी के इलाके के लिए भी नहीं है, पूरी खाली है, तो वहां पर हम बना सकते हैं, पर्यावरण को ध्यान पर रखते हुए प्रदूषण ना हो, तो इसे बोलते हैं ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 को देखते हैं। आईसीएआर गन्ना प्रजनन संस्थान की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? तो आईसीएआर गन्ना प्रजनन संस्थान की हाल ही में पहली महिला निदेशक बनी है श्री डॉक्टर जी हेमा प्रभा जी। क्या नाम है? डॉक्टर जी हेमा प्रभा।
इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने कहां पर भारत का पहला पानी पर तैरने वाला वित्तीय साक्षरता शिविर शुरू किया है? तो जल्दी से बताइए, इसका सही उत्तर है श्रीनगर। कहां पर किया है? श्रीनगर पर वित्तीय साक्षरता शिविर शुरू किया गया है। इसमें होगा क्या कि हमारी निवेशक दीदी होंगी, इन्वेस्टर दीदी होंगी, या फिर हम उन्हें महिला डाकिया कहेंगे, वो क्या करेंगी, दूसरी महिलाओं को शिक्षित करेंगी कि अगर हम अभी से इन्वेस्टमेंट करते हैं, कुछ पैसे बचाते हैं, तो हम कैसे अपने आप को आगे ले जा सकते हैं। एवियन फ्लू का प्रकोप किस राज्य में फैला हुआ है? तो जो एवियन फ्लू है ये केरल राज्य में हाल ही में इसके मामले देखने को मिले हैं। तो ये पक्षियों में H five N one virus का अगर कोई पॉजिटिव पाया जाता है तो पक्षियों में एवियन फ्लू देखा गया है और यहाँ पर पक्षियों को मारा जा रहा है। लगभग बीस हजार पक्षियों को मार दिया गया है। महाराष्ट्र का पहला इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो ये पुणे में। कहां पर? पुणे में महाराष्ट्र का पहला इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर स्थापित किया जाएगा। कहां पर? पुणे में। एमपी, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल का स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो इन सभी राज्यों का स्थापना दिवस हाल ही में एक नवंबर को मनाया गया। देखिए, इन सभी राज्यों की स्थापना फजल अली कमेटी की अनुशंसा पर हुई थी। तब चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश गठित किए गए थे। सरकार ने कृषि में किसके उपयोग को प्रतिबंधित कर दिया है? तो यह है ग्लाइफोसेट। ग्लाइफोसेट के इस्तेमाल को प्रतिबंधित किया है। ये हर्बिसाइड ग्लाइफोसेट है जो क्या करता है, जो खरपतवार डेवलप हो जाते प्लांट्स में उसको खत्म करता है। लेकिन जब ये पौधे में पहुंच जाता है तो जानवरों और मनुष्यों में ये कैंसर, उनकी ग्रोथ को रोक देता है। ऐसे प्रभाव देखने को मिले हैं। Collins dictionary word of the year किसे चुना गया है? तो ये वर्ड है परमा क्राइसिस। ये वर्ड क्या है? परमा क्राइसिस। परमा क्राइसिस का मतलब होता है कि अस्थिरता और असुरक्षा का विस्तारित अवधि, यानी 2022 जो था बहुत भयानक साल था, बहुत ज्यादा अस्थिरता बनी हुई थी, ये कहलाता है परमा क्राइसिस। पहला अंतरराष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस कब मनाया गया? तो पहला अंतरराष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व तीन नवंबर को मनाया गया। कब मनाया गया? तीन नवंबर को मनाया गया। भारत में वर्तमान में टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। पहला global digital health summit expo और इनोवेशन अवार्ड का आयोजन कहां पर हुआ है? तो ये कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली में हुआ है। कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली में। तो इसकी थीम है सभी के लिए डिजिटल हेल्थ। भारत के पृथ्वी एवं विज्ञान मंत्री हैं जितेंद्र सिंह, इन्होंने इसका शुभारंभ किया। शंकर मुथुस्वामी ने BWF वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप 2022 में कौन सा मेडल जीता है? तो शंकर मुथुस्वामी ने भारत को रजत पदक दिलाया है। कौन सा पदक दिलाया है? रजत, सिल्वर मेडल दिलाया है। ठीक है, चलिए, आईसीएआर द्वारा काले चावल की दो नई किस्मों का परीक्षण किया, ये किस राज्य में पाया जाता है? तो ये उत्तर प्रदेश राज्य में पाया जाता है। ये काला चावल जो है इसके दो नई किस्में, पूसा नरेंद्र काला नमक 1638 और पूसा नरेंद्र काला नमक 1652। बांग्लादेश की पीएम शेख हसीना ने किसे फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वॉर से सम्मानित किया है? तो ये है Edward M Kennedy. Edward M Kennedy को क्या मिला है? फ्रेंड्स ऑफ लिबरेशन वॉर सम्मान दिया गया है। ये है एडवर्ड एम कैनेडी। इन्हें क्यों दिया गया है? क्योंकि इन्होंने ये पत्र सर, अमेरिकी सरकार नहीं चाहती थी कि भारत जो है पाकिस्तान को हरा करके एक नया बांग्लादेश बनाए, उसको आज़ाद करे, तो वो अगेंस्ट था। पर बांग पर ये अमेरिकी सरकार के खिलाफ जाकर कैनेडी ने क्या किया था? कैनेडी ने निर्दोष बंगाली लोगों पर पाकिस्तान द्वारा किए गए नरसंहार के खिलाफ एक साहसिक कदम उठाया था और इस वजह से इन्हें अवार्ड मिला है। सुप्रीम कोर्ट ने आतंकवादी मोहम्मद आरिफ की मौत की सजा को बरकरार रखा, इसका संबंध किस घटना से था? तो लाल किला पर इसने हमला किया था 2000 में, इस वजह से इसकी सजा बरकरार रखी गई है। ये है कौन है? लश्कर तैयबा का आतंकवादी मोहम्मद हारिफ आरिफ। जम्बे तासी किस राज्य में विधायक थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो जम्बे तासी अरुणाचल प्रदेश में विधायक थे, अभी हाल ही में इनका निधन हुआ है। ये भारतीय जनता पार्टी के मौजूदा विधायक थे। पहला आसियान भारत स्टार्टअप महोत्सव 2022 किस देश में आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है इंडोनेशिया में। कहां पर हुआ है? इंडोनेशिया में आयोजित किया गया है। आसियान भारत स्टार्टअप महोत्सव का उद्घाटन किया गया ताकि जो हमारे आसियान कंट्रीज हैं उनमें इनोवेशन को लेके, टेक्नोलॉजी को लेके, साइंस को लेकर आपस में सहयोग बढ़ाया जा सके। दोस्तों मेरी थोड़ी तबीयत ठीक से नहीं लग रही है, पर आपको तो Current Affairs देना है, थोड़ी सी प्रॉब्लम सी हो रही है।
यूजीसी ने विश्वविद्यालय और कॉलेजों से किस दिन को भारतीय भाषा दिवस मनाने के लिए कहा है? तो यूजीसी ने विश्वविद्यालय और कॉलेजों को 11 दिसंबर को भारतीय भाषा दिवस मनाने के लिए कहा है। ठीक है, अगला प्रश्न है, कोयला सचिव का पद हाल ही में किसने ग्रहण किया है? अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो कोयला सचिव का पद हाल ही में अमृत लाल मीणा ने ग्रहण किया है। अगला प्रश्न, भारत का 53 नंबर का tiger reserve Ranipur tiger reserve बना है, इसको 54 कर लीजिए, ये 54 नंबर का टाइगर रिजर्व है। तो कहां पर बना है? उत्तर प्रदेश में भारत का 54 नंबर का टाइगर रिजर्व बना है। देखिए मैंने शायद 53 नंबर का बताया था डेली Current Affairs में, तो आप लोग अपडेट कर लेना, ये 54 नंबर का है। और देखिए यूपी में चार हो गए हैं, पहला है दुधवा, दूसरा है पीलीभीत, तीसरा है अमनगढ़ और चौथा जो है वो है रानीपुर। पंद्रहवें गुजरात विधानसभा चुनाव 2022 में कितने सीटों के लिए लड़ा गया? तो ये एक सौ बयासी सीटों के लिए लड़ा गया, लड़ा जाएगा, चुनाव होने हैं। हाल ही में भारत के चुनाव आयोग ने इसकी घोषणा कर दी है। एक और पांच दिसंबर को क्या होगा, यहां पर वोटिंग की जाएगी और इसकी काउंटिंग 8 दिसंबर 2022 को होगी। हाल ही में बीपीसीएल के नए चेयरमैन और एमडी कौन बने हैं? तो ये बने हैं वत्सा रामकृष्ण गुप्ता। कौन बने हैं? वत्सा रामकृष्ण गुप्ता बीपीसीएल के नए चेयरमैन बने हैं। बीपीसीएल एक महारत्न कंपनी है जो कि 1952 में एस्टेब्लिश हुई, उन्नीस सौ बावन में एस्टेब्लिश हुई। महिला अनुकूल पर्यटन परियोजना किस राज्य में शुरू की गई? तो महिला अनुकूल पर्यटन परियोजना केरल राज्य में शुरू की गई। कहां पर? केरल राज्य में। तो यहां पर जो हो गया टोटल पूरा महिलाओं के द्वारा इसे संचालित किया जाएगा। इसमें भोजन, आवास, परिवहन सब कुछ महिला के लिए किया जाएगा। अगला है, होमी जहांगीर भाभा की 113वीं जयंती कब मनाई जाएगी? तो कब मनाई गई? तो 30 अक्टूबर को होमी जहांगीर भाभा की जयंती मनाई गई। ये भारत के क्या कहे जाते हैं? ये न्यूक्लियर मैन कहे जाते हैं भारत के, और इनका जन्म मुंबई महाराष्ट्र में हुआ था 30 अक्टूबर 1909 को। 2.2 आप इन्हें न्यूक्लियर मैन ना कह के आप इन्हें एटॉमिक फादर कहा जाता है, इंडियन एटॉमिक फादर।
चलिए 2.92 मिलियन लोगों के साथ दुनिया का सबसे बड़ा एम्प्लॉय नियोक्ता कौन बना है? तो दो दशमलव बानवे मिलियन लोगों के साथ जो भारत का रक्षा मंत्रालय है ये क्या बना है? पहले नंबर पर, सबसे ज्यादा इसके पास एम्प्लॉयर है। दूसरे नंबर पर है यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस और तीसरे नंबर पर चाइना है। ठीक है, तो ये आप डाटा देख सकते हैं, भारत की बहुत बड़ी उपलब्धि है। 41 नंबर का अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला किस देश में आयोजित किया जा रहा है? तो यूएई में शारजाह में इसका आयोजन किया जा रहा है। पंद्रहवां शहरी गतिशीलता भारत सम्मेलन 4 नवंबर से कहां पर शुरू होगा? तो ये होगा केरल राज्य में। अब ये शहरी गतिशीलता भारत सम्मेलन है क्या? आपको पता है किसी भी महानगर का, किसी भी सिटी का उसका ट्रांसपोर्ट जान होता है। अगर ट्रांसपोर्ट अच्छे से चलेगा तो वहाँ की इकोनॉमी बहुत अच्छी चलेगी। तो कैसे हम ट्रांसपोर्टेशन को और अच्छा कर सकते हैं और एडवांस कर सकते हैं, यहाँ पर इसका डिस्कशन किया जाएगा 4 से 6 नवंबर के बीच में। ट्रैक एशिया कप 2022 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? केरल राज्य में ट्रैक एशिया कप 2022 का आयोजन किया जाएगा 25 नवंबर से 28 नवंबर तक। ठीक है, ये साइकिलिंग प्रतियोगिता है जो कि L N C P I outdoor velodrome में आयोजित किया जाएगा। विश्व बचत दिवस बहुत जरूरी है साथियों, कब मनाया जाता है? तो विश्व बचत दिवस मनाया जाता है 30 अक्टूबर को। यह दिवस क्यों इंपॉर्टेंट है? ताकि लोगों को जागरूक करना कि बचत करना, सेव करना कितना इंपॉर्टेंट है। और ये जो स्थापित हुआ है 1925 में world society of savings banks के द्वारा। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने किस केंद्र शासित प्रदेश में 2 हेलीपैड लॉन्च किए हैं? तो कहां पर किए हैं? लद्दाख में। लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में हेलीपैड लॉन्च किए हैं ताकि हमारी सेना और भी तेजी से दुश्मनों पर अटैक कर सके, ट्रांसपोर्टेशन को बढ़ा सके, लोगों तक मदद पहुंचा सके। जमशेदजी ईरानी का निधन हो गया, उन्हें क्या कहा जाता था? तो जमशेदजी ईरानी भारत के स्टील मैन ऑफ इंडिया कहे जाते हैं। क्या कहे जाते हैं? Steel man of India. ये हैं जमशेदजी ईरानी। 1968 में जब ये भारत लौटे थे तब इन्होंने Tata iron and steel company की स्थापना की थी, जिसे आज टाटा स्टील के नाम से जाना जाता है।
पूर्वोत्तर का पहला मछली संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? तो पूर्वोत्तर में पहला मछली संग्रहालय कहां पर बनाया जाएगा? अरुणाचल प्रदेश में बनाया जाएगा। देखिए, मत्स्य पालन मंत्री हैं तागे टाकी, इन्होंने पूर्वोत्तर में पहला मछली म्यूजियम अरुणाचल प्रदेश में बनाया जाएगा ऐसी घोषणा की है। इतना सुंदर लग रहा है ना, और इसका 100 करोड़ रुपए का प्रस्तावित लागत है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने भारतीय जनसंचार संस्थान के परिसर का उद्घाटन कहाँ किया? तो इसका उद्घाटन आइजॉल में किया है। कहाँ पर किया है? आइजॉल में। तो भारतीय जनसंचार संस्थान जो है ये पत्रकारिता के लिए जानी जाती है, जर्नलिज्म के लिए जानी जाती है। भारतीय जनसंचार संस्थान सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आती है और प्रेजेंट में सूचना एवं प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रेजेंट में इसके अध्यक्ष अपूर्व चंद्रा हैं। आज का आखिरी प्रश्न, ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया के नहीं, एक प्रश्न और है, 61 क्वेश्चन है। जनरल डिवीजन में मानद सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह है अमित दास गुप्ता। इन्हें ये मानद सदस्य क्यों बनाया गया? क्योंकि इन्होंने अमेरिका और भारत के बीच में मजबूत रिलेशनशिप को बरकरार रखने के लिए अपनी अहम कंट्रीब्यूशन, अपनी अहम योगदान दी है। आज का आखिरी प्रश्न, छठ पर्व पर किसकी उपासना की जाती है? तो छठ पर्व पर सूर्य भगवान की पूजा की जाती है। बहुत सारे राज्यों में अब मनाने लगे हैं, खासकर बिहार राज्य में मनाया जाता है छठ पर्व। तो ये छठ पर्व है, छठ पूजा है, बहुत बड़ा त्योहार माना जाता है छठ पूजा। तो कैसा लगा दोस्तों? एक चैलेंज था अपने आप में, इतना सारा Current Affairs, 60 क्वेश्चन। हमेशा मैं 30 और 35 क्वेश्चन लाता था, पर मैंने कहा आज कुछ तूफानी करते हैं, आज 60 क्वेश्चन लाते हैं। चलो टेस्ट लेना, अब टेस्ट के लिए रेडी? चलो, स्टैचू ऑफ बिलीफ का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो इसका उद्घाटन राजस्थान राज्य में किया, राजसमंद जिले में। लूला डा सिल्वा किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? कहां के बने हैं? ब्राजील के राष्ट्रपति बने हैं। यूएनएससी का अध्यक्ष कौन सा देश बना है? कौन सा देश बना है? घाना बना है। बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के प्रधानमंत्री बने? तो इजराइल के प्रधानमंत्री बने। अपना स्कोर ये भी जोड़ना, साठ क्वेश्चन, इकसठ क्वेश्चन वहां, 10 क्वेश्चन यहां। फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? स्पेन ने जीता है।
बायजूस के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? लियोनल मेसी बने हैं। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को। राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? किया गया छत्तीसगढ़ में। गंगा उत्सव 2022 का उद्घाटन कहाँ किया गया? न्यू दिल्ली में। सुल्तान जोहर हॉकी कप किसने जीता है? तो भारत ने जीता है। टोटल स्कोर इसका भी बताओ। तो कैसा लगा सेशन? 30 मिनट में, 35 मिनट में मैं भी सोच रहा था कि कैसे कर पाऊंगा, बट आप लोगों का जो प्यार और भरोसा है ना, वो मेरे सीधे दिल तक जाता है और दिल से मेरे दिमाग में पहुंचता है, और भगवान का आशीर्वाद हम और आप मिलकर के सारे लक्ष्य पूरे कर लेंगे। स्टैचू ऑफ बिलीव का उद्घाटन कहाँ किया गया, इसका उत्तर आप ज़रूर कमेंट बॉक्स पर बताएं। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर और Crazy GkTrick एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। Crazy GkTrick में हमने आपके लिए कुछ नई चीज़ ला दी है, बहुत सारे बच्चों ने तो आज देखा होगा। वीडियो भी वहीं पे मिलेगा, पीडीएफ भी वहीं मिलेगा और डेली क्विज भी मिलेगा। तो आप जैसे ही Crazy GkTrick एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे गूगल प्ले स्टोर से, तो यहाँ पर आपको दिखेगा डेली Current Affairs का एक सेक्शन, जहाँ वीडियो, पीडीएफ, फ्री क्विज सब कुछ मिलेगा। वीडियो मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, टेस्ट मिलेगा, रैंक पता चलेगी। Download Crazy GkTrick application now. आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, टेलीग्राम में, हम हर जगह हैं आपको वहां भी अपडेट देने के लिए। तो ऐसे ही आप अपना प्यार Crazy GkTrick पर और राजा पर बनाए रखिएगा, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। मेहनत करेंगे और माता पिता का नाम रोशन करने के लिए दिन रात एक कर देंगे। एक बात याद रखना, लोग एक समय के बाद आपसे आपकी औकात के हिसाब से बात करेंगे, इसलिए अपनी औकात को बढ़ाना है, अपने लेवल को बढ़ाना है। किसी के लिए नहीं, खुद के लिए मेहनत करो। ये जो जीवन मिला है ना, तो कुछ करने के लिए मिला है, ऐसे ही तो मिट्टी में नहीं मिल जाएंगे। हमें तो कुछ करके जाना है और हम ही करके दिखाएंगे। हमें पता है अपने अंदर, हम मेहनत करेंगे। तो चलिए दोस्तों, चलने का समय हो गया है। राजा का आप सभी को ढेर सारा प्रणाम। जय हिंद, जय भारत।